प्यारे विद्यार्थियों, इस सेशन के अंतर्गत हम अध्याय चार के भाग छह के अंतर्गत चर्चा करने वाले हैं। पूंजी का जो समायोजन है वो किस प्रकार से करेंगे और इन्हें उदाहरणों की भांति जो है हम भली प्रकार से जानकारी लेंगे। उदाहरण संख्या 14 से लेकर के 17 के अंतर्गत देखिए किस प्रकार से। सबसे पहले हम बात करते हैं पूंजी का जो समायोजन है वो किस प्रकार से किया जाए। कई बार क्या होता है, प्रश्न में हमें ऐसी सूचना दी जाती है कि नए साझेदारों की जो पूंजी है, यानी किसी साझेदार का डेथ या रिटायरमेंट के पश्चात जो फर्म का जो पुनर्गठन हो रहा है उसके अंतर्गत जो साझेदारों की जो पूंजी है उनके लाभ हानि विभाजन अनुपात में रखी जाए, तो उसकी गणना जो किस प्रकार करेंगे वो हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए, साझेदार की सेवानिवृत्ति या मृत्यु के समय शेष साझेदारों की पूंजी का जो समायोजन है वो क्या कर सकते हैं, अपने लाभ हानि अनुपात में किया जा सकता है, जैसा कि प्रश्न में सूचना दी गई हो। इस स्थिति में अन्य सूचना न हो तो शेष साझेदार के शेष का जो योग है वही नई फर्म की कुल पूंजी होगी। या तो प्रश्न में कहा जाए कि नई पूंजी इतना है, अगर नहीं कहा जा रहा है तो जो साझेदार रिटायर हो रहा है उसके अलावा जितने भी साझेदार हैं उनकी पूंजी का जो योग होगा वही नई फर्म की पूंजी का योग कहलाएगा। शेष साझेदारों की नई पूंजी का निर्धारण करने के लिए फर्म की कुल पूंजी को शेष साझेदारों में नए लाभ हानि विभाजन अनुपात में विभाजित किया जाएगा। जो टोटल कैपिटल निकाली गई है उन्हें सभी साझेदारों में उनके लाभ हानि विभाजन अनुपात में वितरित करेंगे, वही क्या होने वाली है, उनकी अंतिम पूंजी। अब प्यारे विद्यार्थियों ध्यान क्या रखना है, ध्यान यह रखना है कि यदि उनकी पूंजी इस कैलकुलेटेड पूंजी जो लाभ हानि विभाजन अनुपात में पूंजी ज्ञात की है उससे अधिक है तो वह राशि फर्म से साझेदारों द्वारा निकाल ली जाएगी, और अगर कम है तो उतनी अतिरिक्त राशि जो है साझेदार द्वारा पूंजी के रूप में लाई जाएगी। जैसे पूंजी से अधिक या कमी साझेदार के जो व्यक्तिगत खाते यानी जो पर्सनल अकाउंट है उससे ज्ञात करेंगे, और इस प्रकार आधिक्य या कमी साझेदार द्वारा रोकड़ निकालकर या रोकड़ लाकर जैसी भी स्थिति हो समायोजित की जाएगी। यानी कि या तो प्रश्न में आपको कहेगा नई फर्म की कुल पूंजी इतना है, अगर ऐसा नहीं है तो जो साझेदार सेवानिवृत्त होता है या जिसकी मृत्यु होती है उसे छोड़ करके जो शेष साझेदारों की पूंजी है वही कुल पूंजी है, उसे नए लाभ हानि विभाजन अनुपात में बांटा जाए और यही आपकी अंतिम पूंजी है। अब जो पूंजी खाते का जो डिफरेंस निकल करके आ रहा है, अगर अतिरिक्त पूंजी है तो साझेदार निकाल लेगा, और अगर पूंजी में कमी है तो उतनी राशि उस संबंधित साझेदार द्वारा फर्म में लाई जाएगी। क्लियर है यहां तक? अब देखिए इसके लिए प्रविष्टि क्या होगी।
उपरोक्त स्थिति में रोजनामचा प्रविष्टियाँ यदि साझेदार द्वारा आधिक्य राशि का आहरण किया जाए तो क्या करेंगे? Partners capital account debit to cash या बैंक अकाउंट। और बिल्कुल इसका अपोजिट, अगर साझेदार की पूंजी कम है, उसके द्वारा पूंजी अतिरिक्त लाई जाती है तो क्या प्रविष्टि करेंगे? कैश या bank account debit to partners capital account. और इसकी गणना कैसे होगी? जो लाभ हानि विभाजन अनुपात में ज्ञात पूंजी है और जो वास्तविक शेष है उसमें डिफरेंस क्या है। अगर ज्यादा है तो निकाल ली जाएगी, अगर पूंजी कम है तो साझेदार से ली जाएगी। किस प्रकार? उदाहरण की सहायता से क्लियर करते हैं। मोहित, नीरज, सोहन एक फर्म में साझेदार है और लाभ का जो विभाजन है वो कितना है? दो अनुपात एक अनुपात एक। नीरज सेवानिवृत्त होता है। कौन सा साझेदार? जो सेकंड पार्टनर है नीरज जो है वो सेवानिवृत्त हो रहा है। मोहित और सोहन ने निर्णय लिया कि नई फर्म की जो पूंजी होगी वो एक लाख बीस हजार रुपए। टोटल कैपिटल कितना आएगा नई कैपिटल, नई फर्म का? एक लाख बीस हजार। सभी समायोजनों के पश्चात मोहित और सोहन के पूंजी खातों का जमा शेष यानी क्रेडिट शेष जो है 82,000 और 41,000 है। सभी समायोजन करने के पश्चात शेष साझेदारों द्वारा लाई गई या उनको भुगतान की गई राशि की गणना करें तथा आवश्यक रोजनामचा प्रविष्टियाँ की जाए। देखिए पुराना अनुपात क्या था? पुराना अनुपात जो प्रश्न में दिया गया है वो कुछ इस प्रकार है। मोहित, नीरज, सोहन दो एक एक। और अब जो आपका नया लाभ हानि विभाजन है, नया अनुपात है, वो कितना है? इनमें से नीरज तो सेवानिवृत्त हो गया, कौन बचा? मोहित, सोहन। तो नीरज का हिस्सा हटा लीजिए, कितना बचा? दो अनुपात एक। ये इनका नया लाभ हानि विभाजन अनुपात। तो टोटल पूंजी कितना होना है? एक लाख बीस हजार। नए अनुपात में मोहित के हिस्से में आएगा अस्सी हजार रुपए और जो आपका सोहन है उसके हिस्से में कितना आएगा? चालीस हजार रुपए, जबकि वास्तव में पूंजी कितनी है? एटी टू और इकचालीस हजार रुपए। तो पूंजी होना कितना चाहिए? अस्सी और चालीस कितना है? बयासी और इकचालीस, यानी दो हजार रुपए। और एक, एक हजार रुपए जो है पूंजी अधिक है, यह राशि फर्म से निकाल ली जाएगी, विड्रॉन जो है वो कर ली जाएगी। किस प्रकार से? देखिए सबसे पहले तो अपन ये लिखते हैं कि जो नई पूंजी है एक लाख बीस हजार, उसमें मोहित और सोहन का हिस्सा कितना है।
नई पूंजी एक लाख बीस हजार का जो विभाजन किया जाएगा कौन से अनुपात में, दो अनुपात एक में, तो ये निकल के आ रहा है अस्सी हजार और चालीस हजार, यानी इतना पूंजी का बैलेंस होना चाहिए। मोहित की पूंजी होनी चाहिए अस्सी हजार, सोहन की पूंजी होनी चाहिए चालीस हजार, जबकि वास्तव में पूंजी कितना है एटी टू और फोर्टी वन थाउजेंड। वास्तविक पूंजी अंतिम शेष कितना है बयासी हजार और इकचालीस हजार रुपए, यानी अस्सी हजार होना चाहिए, 82 है तो दो हजार रुपए जो है फर्म से विड्रॉन कर लिया जाएगा। चालीस हजार होना चाहिए, इकचालीस हजार है तो एक हजार रुपए फर्म से विड्रॉन कर लिया जाएगा। ये इनका क्या दिया गया है, अतिरिक्त पूंजी जो फर्म से निकाल ली जाएगी, फर्म से निकाली जाए कितना, दो हजार और एक हजार। प्रविष्टि क्या करेंगे विड्रॉन की, पार्टनर्स कैपिटल टू कैश या बैंक अकाउंट मोहित द्वारा दो हजार रुपए विड्रॉन, सोहन द्वारा एक हजार रुपए विड्रॉन। तो बैंक में कितना आ जाएगा आपका रुपीज थ्री थाउजेंड। यह राशि जो है, अमाउंट जो है आपकी निकाल ली जाएगी, विड्रॉन जो है वो कर ली जाएगी। क्लियर है? प्रश्न में स्पष्ट सूचना थी, नई फर्म की कुल पूंजी जो है एक लाख बीस हजार होनी चाहिए, नया अनुपात दो अनुपात एक यानी अस्सी हजार और चालीस हजार, जबकि वास्तव में बयासी और इकचालीस हजार है, यानी कि दो हजार और एक हजार अतिरिक्त पूंजी है। यह क्या कर ली जाएगी, फर्म द्वारा withdrawn, excess capital withdrawn by Sohan और बाई मोहित, जिनके द्वारा भी विड्रॉन किया जा रहा है, निकाला जा रहा है, वो अपन विड्रॉन कर लेंगे। क्लियर है यहां तक? चलें आगे, नेक्स्ट देखिए क्या कहता है। आशा, दीपा और लता एक फर्म में साझेदार है, लाभ को तीन दो एक के अनुपात में विभाजित करते हैं। ये प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दिया गया है। पुनर्मूल्यांकन ख्याति संचित लाभों से संबंधित सभी समायोजन करने के पश्चात आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट आशा और लता के पूंजी खातों का जो जमा शेष है वो कितना है? एक लाख साठ हजार और अस्सी हजार रुपए। यह निर्णय लिया गया कि आशा व लता के पूंजी खाते नए लाभ हानि विभाजन अनुपात के अनुसार समायोजित किया जाए। यानी जो अंतिम पूंजी आफ्टर एडजस्टमेंट एक लाख साठ हजार अस्सी हजार वो कितना होनी चाहिए उनके लाभ हानि विभाजन अनुपात में। साझेदारों की नई पूंजी की गणना करें, रोकड़ लाने या निकालने से संबंधित आवश्यक रोजनामचा प्रविष्टियां करें, उनका अभिलेखन करें। देखिए अनुपात कितना है, तीन दो एक। अब देखिए रिटायर कौन हो रहा है, रिटायर जो हो रहा है यहां पर वो लिखा गया है कि सभी समायोजन करने के पश्चात आशा और लता यानी कि दीपा का रिटायरमेंट हो रहा है, दीपा का अब लाभों में कोई हिस्सा नहीं है। आशा और लता का जो अनुपात है वो है तीन अनुपात एक। अब देखिए पिछले प्रश्न में क्या था, पिछले प्रश्न में था नई फर्म की कुल पूंजी एक लाख बीस हजार होगी, ये दिया गया था। अगर नहीं दिया गया हो, जैसा कि इस प्रश्न में कहीं पर भी लिखा है क्या नई फर्म की कुल पूंजी कितनी होगी, नहीं दिया गया है, तो क्या मानेंगे, जो इनकी पूंजी का अंतिम शेष है एक लाख साठ हजार प्लस अस्सी हजार यानी दो लाख चालीस हजार, यही अंतिम पूंजी है। और तीन अनुपात एक में क्या किया जाएगा, इसे विभाजित डिवाइड जो है किया जाएगा। जितनी पूंजी कम है लाई जाएगी या ज्यादा है तो पूंजी जो है फर्म से निकाली जाएगी, विड्रॉन किया जाएगा। किस प्रकार देखिए, यानी कि यहां अपने को दिया गया है सभी समायोजनों के पश्चात आशा की पूंजी, सभी समायोजनों के पश्चात आशा की पूंजी एक लाख साठ हजार रुपए। और किसका पूंजी दिया गया है, लता का पूंजी अस्सी हजार। तो कुल पूंजी कितना आ जाएगा, टू फोर्टी, यानी कि दो लाख चालीस हजार जो है टोटल कैपिटल कुल पूंजी होना चाहिए, जो कि आशा और लता में उनके लाभ हानि विभाजन अनुपात में होगी। आशा व लता का नया लाभ हानि विभाजन अनुपात कितना आएगा? आशा अनुपात लता। देखिए पहले कितना था? तीन दो एक, दीपा नहीं है, आशा का तीन लता का एक, यानी कि तीन अनुपात एक। यानी पूंजी जो होनी चाहिए दो लाख चालीस हजार वो तीन अनुपात एक में होनी चाहिए, जबकि वास्तव में है कितनी, वो दी गई है आपको एक लाख साठ हजार और अस्सी हजार। अगर पूंजी अतिरिक्त है निकाल लीजिए, कम है साझेदार द्वारा लाई जाएगी। किस प्रकार देखिए, दो लाख चालीस हजार की पूंजी आशा तथा लता द्वारा लाभ हानि अनुपात तीन अनुपात एक के अनुसार कितना आएगा? ये आशा और ये दी गई है अपने को लता, तो तीन अनुपात एक के अकॉर्डिंग आ जाएगा एक लाख अस्सी हजार और ये आ जाएगा आपका सिक्सटी थाउजेंड यानी कि पूंजी। जबकि वास्तविक पूंजी कितनी दी गई है? वास्तविक पूंजी दी गई है एक लाख साठ हजार और अस्सी हजार। आप कंपेयर कर लीजिए, आशा की पूंजी होनी चाहिए थी एक लाख अस्सी हजार, लेकिन वास्तव में एक लाख साठ हजार ही है, यानी कि बीस हजार। ये जो है अतिरिक्त पूंजी लाई जाएगी। जबकि लता की पूंजी होनी चाहिए थी साठ हजार, जो कि अस्सी हजार ही है, तो बीस हजार क्या है, इनकी पूंजी एक्स्ट्रा है, साठ के स्थान पर अस्सी है, तो बीस हजार पूंजी हटाई जाएगी। बेसिक टर्म क्या है कि अगर प्रश्न में नई फर्म की कुल पूंजी नहीं दी गई हो तो जो साझेदारों की पूंजी का अंतिम शेष है वही कुल पूंजी है। इसे नए अनुपात में विभाजित कीजिए तीन एक में, ये आ गया एक अस्सी और साठ, लेकिन अब वास्तव में पूंजी है कितना, एक लाख साठ हजार और अस्सी हजार, तो पूंजी कम है ना, एक अस्सी होना चाहिए, एक साठ ही है तो बीस हजार और लाया जाएगा, यहाँ साठ होना चाहिए, अस्सी है तो बीस हजार की पूंजी जो है वो निकाल ली जाएगी। तो अस्सी हजार घटाने के बाद में यानी बीस हजार हटाना है तो यहाँ पर तो एंट्री क्या हो जाएगी, कैपिटल टू बैंक, और यहाँ लगाई जाएगी यानी बैंक टू कैपिटल अकाउंट। ये आ जाएगा bank to Asha capital twenty thousand यानी कि बीस हजार।
और लता के द्वारा बीस हजार की पूंजी हटाई जाएगी तो क्या जाएगा? Lata's capital to bank account. दोनों प्रश्नों में अंतर क्या है? इतना ही अंतर है कि जो पहला प्रश्न था, जो उदाहरण संख्या आपका 14 था, उसमें दिया गया था नई फर्म की कुल पूंजी एक लाख बीस हजार होगी, और इस प्रश्न के अंतर्गत आपको दिया गया नहीं था, तो जो पूंजी का अंतिम शेष है उसका योग करेंगे, वही आपकी अंतिम पूंजी होना है, और कोई बेसिक डिफरेंस नहीं है। वास्तव में पूंजी कितनी होनी चाहिए थी, कितनी है, अगर एक्स्ट्रा है तो निकाल ली जाएगी, और अगर मान लीजिए कि कम है तो पूंजी जो है एक्स्ट्रा और लाई जाएगी। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए क्या कहता है, ललित पंकज राहुल साझेदार है, लाभों का विभाजन जो है चार तीन तीन में करते हैं। ललित के सेवानिवृत्त होने पर सामान्य संचय, ख्याति, पुनर्मूल्यांकन से संबंधित सभी समायोजन करने के पश्चात उनके पूंजी सत्तर हजार, साठ हजार और पचास हजार रुपए है। यह निर्णय लिया गया कि ललित को देय राशि पंकज तथा राहुल द्वारा लाभ हानि विभाजन के अनुपात के अनुसार आनुपातिक रूप से पूंजी लाई जाएगी, यानी कुल पूंजी उतना ही रखना है। प्रश्न ध्यान से पढ़िए क्या लिखा है, सत्तर साठ पचास। निर्णय लिया कि ललित को देय राशि, ललित को कितनी राशि देय है, तो ललित को जो देय राशि है सत्तर हजार रुपए, उसके अगेंस्ट पंकज राहुल द्वारा लाभ विभाजन अनुपात के अनुसार आनुपातिक रूप से पूंजी और लाई जाएगी, यानी नई फर्म की जो कुल पूंजी होगी सत्तर साठ एक तीस एक पचास एक लाख अस्सी हजार ही लेने रहने वाली है, जितना कम है उनके द्वारा लाई जाएगी। पंकज और राहुल द्वारा लाई गई राशि की गणना करें, इसके संदर्भ में आवश्यक रोजनामचा प्रविष्टियां करें और ललित के भुगतान की भी आवश्यक प्रविष्टियां भी अभिलेखित की जाए। क्लियर है यहां तक? अब देखिए, यहां देखिए अपने को क्या करना है, पूंजी जो है सत्तर साठ और पचास हजार होनी चाहिए। फर्म की कुल पूंजी कितनी होनी चाहिए? सत्तर साठ और पचास। वन एटी एक लाख अस्सी हजार। और कौन से अनुपात में होनी चाहिए? देखिए यहां पर ललित तो रिटायर हो गए, तो पंकज और राहुल का जो अनुपात है तीन अनुपात तीन, यानी कि बराबर अनुपात एक अनुपात एक में क्या आ जाएगा? पंकज व राहुल का नया अनुपात बराबर तीन अनुपात तीन या ऐसा कहें एक अनुपात एक। यानी पूंजी जो है कौन से अनुपात में होनी चाहिए थी? एक अनुपात एक में। नए लाभ हानि विभाजन अनुपात यानी कि एक अनुपात एक के अनुसार पंकज तथा राहुल का कुल पूंजी एक लाख अस्सी हजार रुपए में हिस्सा। तो कितना हिस्सा आएगा? ये लीजिए आपका आ जाएगा पंकज राहुल एक अनुपात एक में, यानी कि नब्बे हजार नब्बे हजार ये होना चाहिए। जबकि वास्तव में पूंजी कितनी है? पूंजी का वास्तविक शेष जो दिया गया है वह आपका कुछ इस प्रकार है। कितना दिया गया है? सत्तर हजार पे तो रिटायर हो रहे ललित, पंकज का साठ और राहुल का पचास हजार। तो क्या किया जाएगा? तीस हजार रुपए तो पंकज द्वारा, चालीस हजार रुपए राहुल द्वारा लाई गई अतिरिक्त पूंजी तीस हजार और आपका आ जाएगा चालीस हजार रुपए यह राशि लाई जाएगी। और सत्तर हजार रुपए जो है हमें क्या करना है, सेवेंटी थाउजेंड का ललित को भुगतान करना है। तो लिख लीजिए एंट्री, तीस और चालीस जो राशि लाई जा रही है bank debit to Pankaj to Rahul, ये बैंक डेबिट पंकज द्वारा तीस और राहुल द्वारा चालीस हजार, ये आपका यहाँ आ जाएगा सेवेंटी थाउजेंड, सत्तर हजार रुपए। और यही सत्तर हजार रुपए जो है निकाल लिया जाएगा किसके द्वारा? ललित द्वारा, क्योंकि ललित जो है सेवानिवृत्त हो रहा है, या मान लीजिए किसी सरदार की मृत्यु होती है तो यह राशि फर्म से निकाल ली जाएगी।
प्रश्न का अंतर समझिएगा क्या कहा गया है। इसमें तीन साझेदार दिए थे, सत्तर, साठ और पचास। जो साझेदार ललित है सेवानिवृत्त होते हैं, सत्तर के भुगतान के लिए इन्होंने कहा है कि जो शेष दो साझेदार है ललित को दे राशि पंकज और राहुल द्वारा लाभ विभाजन अनुपात के अनुसार अनुपातिक रूप से पूंजी लाई जाएगी। तो अनुपातिक रूप से ले आई कितना, तीस और चालीस जो कम पड़ रहा है वह राशि लाई जाएगी, क्योंकि अब इनकी जो पूंजी है वो लाभ हानि विभाजन अनुपात में बराबर होगी नाइन्टी थाउजेंड और नाइन्टी थाउजेंड। ये आपको पूंजी का समायोजन दिया गया है। एक ही बेसिक टर्म्स है, जो आपकी क्लोजिंग कैपिटल है, जो अंतिम पूंजी है वो लाभ हानि विभाजन अनुपात में हो, और जो प्रारंभ में जो पूंजी वास्तव में दी गई है अगर उससे कम है तो अतिरिक्त पूंजी लाई जाए, और अगर ज्यादा है तो जितना भी एडिशनल कैपिटल ऑलरेडी इन्वेस्टेड है उसे फर्म से निकाल लिया जाए, और इसके संदर्भ में प्रविष्टि हो जाएगी नगद लाने पर बैंक टू पार्टनर्स कैपिटल, और अगर पार्टनर विड्रॉन करता है तो partners capital debit to bank account, इस प्रकार से एक प्रविष्टि दर्ज की जाएगी। अब देखिए आगे क्या कहा है, इकतीस मार्च को मोहित, नीरज और सोहन का जो तुलन पत्र है, जो बैलेंस शीट है, जो इस प्रकार से है, फर्म के साझेदार है, लाभ हानि विभाजन अपनी पूंजी के अनुसार करते हैं। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना है, लाभ हानि विभाजन अनुपात जितना उनकी पूंजी है। पूंजी कितनी दे रखी है, मोहन का कैपिटल अस्सी, नीरज का चालीस, सोहन का चालीस हजार, यानी कि चार दो दो, या ऐसा कहें दो एक एक अनुपात जो है अपने को प्रश्न में दिया गया है। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितना हो गया, टू इज टू पूंजी, यानी दो एक। ये प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ध्यान रखना है। Building, machinery, stock, debtors, provision, cash और क्रेडिटर्स कैपिटल और जनरल रिजर्व दिया गया है। अब देखिए आगे क्या कहा है, इस तिथि को नीरज फर्म से सेवानिवृत्त होने का निर्णय लेते हैं। कौन रिटायर हो रहे हैं, जो सेकंड कैंडिडेट है नीरज जो है वो रिटायर हो रहा है। आगे क्या लिखा है, उसके हिस्से का भुगतान निम्न अनुसार किया जाएगा। भवन का मूल्य बीस प्रतिशत अधिक है। देखिए स्थायी संपत्ति के मूल्य में वृद्धि होने पर संपत्ति को और डेबिट किया जाएगा, यानी building debit to revaluation account, या ऐसा कहें रिवैल्यूएशन अकाउंट के क्रेडिट में चला जाएगा। बाय बिल्डिंग ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से कितना आ जाएगा आपका बीस हजार रुपए। नेक्स्ट दिया गया है देनदार पर डूबत ऋण के लिए प्रावधान को पंद्रह प्रतिशत तक बढ़ाएं। कितना है देनदार, बीस हजार, पंद्रह प्रतिशत यानी तीन हजार तक बढ़ाना है, फिलहाल है एक हजार, यानी दो हजार से पीबीडी बढ़ जाएगा, प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स या देनदार कम हो जाएगा। कहां आएगा? रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट पक्ष में। नेक्स्ट लिखा है मशीनरी पर बीस प्रतिशत का ह्रास, तो संपत्ति के मूल्य में कमी हो रही है, कहां आएगा? रिवैल्यूएशन के डेबिट में। ट्वेंटी परसेंट यानी कि पचास हजार का बीस प्रतिशत जो है दस हजार रुपए। क्लियर है तीनों ट्रांजैक्शन। फर्म की ख्याति का मूल्यांकन सेवेंटी टू थाउजेंड बहत्तर हजार रुपए पर किया गया। सेवानिवृत्त साझेदार का भाग शेष साझेदारों के पूंजी खातों द्वारा समायोजित। देखिए फर्म की ख्याति जो है बहत्तर हजार रुपए, लेकिन सेवानिवृत्त कौन हो रहा है? नीरज। तो नीरज का हिस्सा, नीरज का हिस्सा है एक बटा चार यानी कि अठारह हजार रुपए। और शेष साझेदारों द्वारा वहन किया जाएगा। शेष साझेदार कौन है? मोहित और सोहन, यानी Mohit debit, Sohan debit to क्या आ जाएगा आपका? Neeraj. Mohit debit, second party कौन है? सोहन डेबिट टू नीरज। कितना? एटीन थाउजेंड, अठारह हजार, बारह हजार और छह हजार, क्योंकि सूचना के अभाव में जो पुराना अनुपात होता है वही क्या होता है, फायदा या गेनिंग रेशियो होता है। अनुपात जो था दो एक एक, ये साझेदार रिटायर हो रहा है उसका हिस्सा हटा दीजिए, जो दो अनुपात एक बचा वही नया अनुपात है, वही गेनिंग रेशियो होता है जब तक कि प्रश्न में अन्य कोई सूचना नहीं हो। ये आपका गुडविल का ट्रांजैक्शन। शेष साझेदारों के पूंजी खातों द्वारा समायोजित किया जाए, इस प्रकार से समायोजन कर देंगे। आगे क्या लिखा गया है, नई फर्म की जो पूंजी है एक लाख बीस हजार रुपए होगी। पुनर्मूल्यांकन खाता, पूंजी खाता और निवृत्ति के बाद जो तुलन पत्र है, जो बैलेंस शीट है, वो अपने को तैयार करना है। एकदम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। सबसे पहला काम रिवैल्यूएशन यानी कि पुनर्मूल्यांकन का। क्या करते हो, एक शब्द मैंने आपको बताया, अगर संपत्ति में वृद्धि होती है तो रिवैल्यूएशन के क्रेडिट पक्ष में लिखेंगे, तो संपत्ति में कमी डेबिट पक्ष में, दायित्व इनवर्स है, कमी यहां आएगी, वृद्धि यहां लिखी जाएगी। पहले तीन पॉइंट यही लिखे हैं। भवन का मूल्य बीस प्रतिशत अधिक, भवन कितना दिया गया है एक लाख, एक लाख का बीस प्रतिशत बीस हजार रुपए जो है क्रेडिट पक्ष में दर्ज हो जाएंगे। ये लीजिए।
नेक्स्ट ट्रांजैक्शन क्या कहा गया था, जो डूबत ऋण के लिए आयोजन है पंद्रह प्रतिशत तक बढ़ाएं। देनदार कितने हैं? बीस हजार। पंद्रह प्रतिशत कितना होता है? तीन हजार। ऑलरेडी एक हजार दिया हुआ है तो दो हजार से डूबत ऋण आयोजन बढ़ गया। डूबत ऋण आयोजन बढ़ा हुआ कहते हैं या देनदार में दो हजार से कमी कहते हैं। कहां आ जाएगा? रिवैल्यूएशन के डेबिट पक्ष में। कहां से आएगी राशि? लीजिए मैं यहां लिख देता हूं, बीस हजार का पंद्रह प्रतिशत होना चाहिए और ऑलरेडी जो है एक हजार है, तो कितना आएगा यहां पर? दो हजार रुपए। मशीनरी पर लिखा गया है ट्वेंटी परसेंट से डेप्रिसिएशन, मशीनरी पर बीस प्रतिशत आज कितना है मशीनरी? पचास हजार। पचास हजार का बीस प्रतिशत कितना होता है? दस हजार रुपए। तो यह भी क्या है? संपत्ति में कमी, डेबिट पक्ष में जो है यह राशि यहां दर्ज कर देंगे। क्लियर है? अब अंतर निकाल लेंगे रिवैल्यूएशन का, क्रेडिट में बीस हजार, डेबिट में जो दिया गया है दो और दस यानी कि बारह हजार, यानी आठ हजार रुपए क्या दे रखा है अपने को रिवैल्यूएशन का लाभ, क्योंकि क्रेडिट पक्ष जो है ज्यादा। और साझेदारों में कौन से अनुपात में जाएगा? पुराने लाभ हानि विभाजन अनुपात। पुराना अनुपात क्या था? जो पूंजी का अनुपात था, यानी दो एक एक में जो है इसको डिवाइड कर दिया जाएगा। ये अपना क्या बन गया? रिवैल्यूएशन अकाउंट। अब क्या बनाना है? साझेदारों का पूंजी खाता। सबसे पहला काम पूंजी के संदर्भ में पूंजी का जो प्रारंभिक शेष है वो हस्तांतरित करेंगे। दूसरा काम, जो भी आपको बैलेंस शीट के अंतर्गत रिजर्व या पी एंड एल लिखा है लायबिलिटीज पक्ष में, तो यहां आ जाएगा बाय रिजर्व या बाय पी एंड एल। असेट्स में पी एंड एल है तो यहां आएगा टू पी एंड एल अकाउंट। उसके पश्चात जो आपका रिवैल्यूएशन का लाभ है क्रेडिट में आ जाएगा बाय रिवैल्यूएशन, अगर लॉस होता तो डेबिट में आ जाएगा। यहां तक के समायोजन करने हैं। इसके पश्चात जो गुडविल के संदर्भ में मैंने आपको बताया है इस पर प्रविष्टि का हस्तांतरण, बस इतना ही तो कार्य करना है। सबसे पहला काम कैपिटल अस्सी चालीस चालीस का हस्तांतरण बाई बैलेंस बीडी जो है अपने को क्या करना है, कैपिटल अकाउंट में दर्ज। ये लीजिए अस्सी हजार, चालीस हजार और चालीस हजार। अब जनरल रिजर्व देखेंगे कितना है। देखिए बैलेंस शीट के अंतर्गत रिजर्व जो है वो आपको दिया गया है बीस हजार रुपए। कौन से अनुपात में? पुराना अनुपात दो एक एक में जो है हस्तांतरण होगा दस हजार, पांच हजार, पांच हजार। ये आपका आ जाएगा रिजर्व। इसके पश्चात क्या लिखा जाएगा, जो रिवैल्यूएशन पर लाभ है उसका हस्तांतरण। कितना था रिवैल्यूएशन का लाभ? चार दो दो का हस्तांतरण।
अब क्या करेंगे, देखिए रिवैल्यूएशन का हो गया, रिजर्व पी एंड एल ट्रांसफर कर दिए। इसके पश्चात अपने पास में जो पॉइंट बचता है वो है ख्याति के संदर्भ में। ख्याति बहत्तर हजार रुपए फर्म की ख्याति थी और जो निवृत्त हो रहा है नीरज उसका हिस्सा कितना था, दो बटा चार हिस्सा, यानी कि अट्ठारह हजार रुपए जो है नीरज के हिस्से का ख्याति यानी कि जो गुडविल है वो निकल करके आ रही है एटीन थाउजेंड यानी कि अट्ठारह हजार रुपए। क्या करना है इसको, remaining two retiring partners capital account उनके फायदे के अनुपात में, तो बारह हजार, छह हजार, अट्ठारह हजार। तो हस्तांतरण क्या होगा नीरज में, बाई मोहित बाई अपना सोहन जो है उसका हस्तांतरण कर दिया जाएगा। किस प्रकार से, बारह और छह के रूप में। ये लीजिए बारह हजार रुपए। तो यहां पर क्या जाएगा, यहां पर क्रॉस हस्तांतरण कर दिया जाएगा टू नीरज और मोहित के हिस्से में बारह हजार और सोहन के हिस्से में जो आ जाएगा आपका सिक्स थाउजेंड यानी कि छह हजार रुपए। अब क्या करना है, पूंजी का बैलेंस निकालना है, क्योंकि यहां पर पूंजी के समायोजन की बात की गई है। अंतिम शेष उनके लाभ हानि विभाजन अनुपात में होना चाहिए। जैसा कि प्रश्न में लिखा है, नई फर्म की जो पूंजी है वो कितनी होनी चाहिए, एक लाख बीस हजार रुपए। रिवैल्यूएशन पूंजी खाता और तुलन पत्र बनाइए। तो फिलहाल पूंजी का बैलेंस कितना है, अस्सी और दस नब्बे और चार नाइन्टी फोर थाउजेंड यानी कि चौरानवे हजार रुपए। यहां पर कितना दिया गया है, बारह हजार, तो डिफरेंस कितना आ जाएगा, एटी टू थाउजेंड। ये आपका बैलेंसिंग फिगर से अमाउंट आ जाएगा। और यही बैलेंस हमें क्या करना है, आगे भी हस्तांतरण करना है। फिर बैलेंस आ जाएगा चालीस और पांच पैंतालीस, सैंतालीस, सैंतालीस और दस फिफ्टी सेवन, फिफ्टी नाइन और छह मिला करके सिक्सटी फाइव थाउजेंड पैंसठ हजार रुपए। यहां पर जीरो वैल्यू तो डिफरेंस पूरा का पूरा आ जाएगा पैंसठ हजार। और इसी पैंसठ हजार को जो टू बैलेंस बीडी निकला है वो आ जाएगा बाई बैलेंस बीडी पैंसठ हजार रुपए। और लास्ट क्या करना है, सोहन का बैलेंस चालीस और पांच पैंतालीस और दो सैंतालीस हजार रुपए। डेबिट पक्ष में राशि लिखी है छह हजार, घटा देंगे ये आ जाएगा फोर्टी वन थाउजेंड यानी कि इकचालीस हजार। ये लीजिए सैंतालीस हजार और यही इकचालीस हजार क्या होगा, बैलेंस जो है वो आपका आगे ट्रांसफर हो जाएगा। क्लियर है यहां तक? बैलेंस कितना आ गया, बयासी, पैंसठ और इकचालीस हजार। क्या करेंगे, जो साझेदार सेवानिवृत्त होता है उसे तो भुगतान कर दिया जाएगा पैंसठ हजार, और अगर भुगतान नहीं करना है तो उसके ऋण खाते में हस्तांतरण भी किया जा सकता है। अब बचते हैं मोहित और सोहन। पूंजी कितनी है? 82 और आपका 41,000। लेकिन यहां प्रश्न में क्या कहा गया है, जो अंतिम पूंजी है वो एक लाख बीस हजार रुपए जो है वो आपकी होनी चाहिए। कितना होना चाहिए? 120। अब 120 को अगर आप अनुपात में विभाजित करते हो मोहित और सोहन में दो अनुपात एक में, तो दो अनुपात एक में डिवाइड करने पर कितना आ जाएगा आपका? अस्सी हजार और चालीस हजार। पूंजी एक लाख बीस हजार रुपए का कौन कौन से साझेदार है? मोहित और सोहन। में नए अनुपात दो अनुपात एक में विभाजन, ये आ जाएगा अस्सी हजार और आपका चालीस हजार। ये क्लोजिंग बैलेंस जो है रहना चाहिए अस्सी और फोर्टी थाउजेंड का। ये अपन क्या कर देंगे, कैपिटल में दर्ज कर देंगे अस्सी हजार और चालीस हजार। अब जितना भी एक्सेस अमाउंट है, अगर कैपिटल ज्यादा है तो निकाल लिया जाएगा टू बैंक, और अगर मान लीजिए क्लोजिंग बैलेंस जो है वो ज्यादा है, यहां बैलेंस कम है तो एक्स्ट्रा राशि लाई जाएगी बाई बैंक। तो 82 यहां पर 80 है तो 2000 रुपए क्या होगा, बैलेंसिंग फिगर, अंतर की राशि निकाल ली जाएगी। ये आपका 82,000 टोटल लगा देंगे 82। सेकंड का ऑलरेडी पेमेंट हो रखा है 65, अभी अपने ने पेमेंट किया था ये 65। थर्ड जो सोहन है टोटल कितना आ रहा है 41, जबकि यहां पर कितना है 40, तो एक हजार रुपए जो है इनके द्वारा भी विड्रॉन कर लिया जाएगा। तो 2000 और 1000 यह राशि जो है एक्सेस अमाउंट जो है विड्रॉन कर लेंगे। नई फर्म की कुल पूंजी जो है आपकी एक लाख बीस हजार होनी चाहिए, दो अनुपात एक में जो आएगी 80 और 40, जबकि पूंजी का जो अंतिम शेष था वो 82 41 यानी 2000 और 1000 जो है फर्म से निकाल लिया जाएगा। ये आपका साझेदारों का पूंजी खाता। अब क्या करना है, अपने को बैंक खाता जो है तैयार करना है। सबसे पहले देखेंगे बैंक का जो प्रारंभिक शेष है, जो ओपनिंग बैलेंस है, वह कितना दिया गया है। देखिए ओपनिंग बैलेंस कितना है बैंक का, बैलेंस शीट बताएगी। कैश एट बैंक 14,000 यानी कि 14,000 रुपए।
अब देखिए किसको कितना भुगतान किया गया है, यह आपका बताएगा पूंजी खाता, यानी कि टू बैंक नीरज को 65, मोहित को 2000, सोहन को 1000। तो सबसे पहले लिखते हैं मोहित का आ जाएगा आपका 2000। क्लियर है। सोहन को कितना भुगतान किया जा रहा है, 1000 रुपए। और नीरज को कितना भुगतान किया जा रहा है, 65,000, यानी कि 68 का भुगतान टोटल पेमेंट है। जबकि प्रारंभिक शेष कितना था, 14,000 रुपए, यानी कि कितना डिफरेंस आ जाएगा, 54,000 जो है वो आपका बैंक ओवरड्राफ्ट है अंतर की राशि, क्योंकि 14,000 है, पेमेंट 68 का किया गया है, यानी 54,000 रुपए जो है बैंक ओवरड्राफ्ट लिया गया है और बैलेंस शीट में इसे दायित्व पक्ष में लायबिलिटी साइड में दर्शाया जाएगा। बैलेंस शीट किस प्रकार बनेगी ये अपन चेक कर लेते हैं। सबसे पहले लिखा गया है बिल्डिंग, तो बिल्डिंग में क्या चेंजेस आए उनको प्लस माइनस करते हुए लिखेंगे। जो बैलेंस शीट हमें दी गई थी उसमें लिखा था बिल्डिंग 1 लाख रुपए और चेंजेस क्या आए थे, भवन का मूल्य 20% अधिक। तो जो नई बैलेंस शीट बनेगी उसके अंतर्गत बिल्डिंग आएगा आपका 1,20,000 रुपए। ये आपका बिल्डिंग 1,20,000। उसके पश्चात कहा गया था मशीनरी जो है वो बैलेंस शीट के अंतर्गत दी गई थी 50,000, डेप्रिसिएशन था 20%। ये देखिए आपका पीछे की स्लाइड देखते हैं, मशीनरी बैलेंस शीट में 50,000, डेप्रिसिएशन 20% यानी कि 10,000 घटा देंगे, 40,000 जो है वो आपकी मशीनरी दर्ज हो जाएगी। ये आ जाएगा 40,000। स्टॉक के बारे में कोई चेंजेस, तो स्टॉक में किसी प्रकार का जो परिवर्तन है, जो चेंजेस है वो अपने को नहीं दिया गया है। जो बैलेंस शीट थी स्टॉक 18,000, वही राशि अपन जो स्टॉक में लिख देंगे, लेकिन देनदार पर 15% से यानी 3,000 से आयोजन बनाना, 1,000 ऑलरेडी थे, 2,000 और घटा देंगे, यानी 2 और 1 3 घटा देंगे। स्टॉक कोई चेंज नहीं है, 18,000। डेटर्स 20,000 के थे, 15% तक आयोजन यानी कि 3,000 घटा के लिखेंगे 17,000। 3,000 कहां से आए, 1,000 का तो ऑलरेडी आयोजन था, 2,000 का और बना लिया, इन टोटल 15% 3,000, ये आ जाएगा 17,000। यहां क्या आ जाएगा, सबसे पहले तो कैपिटल लिखेंगे, मोहित और सोहन की पूंजी, अंतिम शेष कितना था 80 और 40 यानी कि 1,20,000। ये लीजिए 80,000 ये आपका चालीस हजार और आपका एक लाख बीस हजार। इसके अलावा क्या दिया गया है, क्रेडिटर्स यानी कि लेनदार कितने हैं, तो पुरानी बैलेंस शीट देखिए क्रेडिटर्स कितने दिए गए थे, ये आपको क्रेडिटर्स दिए गए थे बैलेंस शीट के अंतर्गत इक्कीस हजार। देखिए रिजर्व आपका बंद हो गया है, दोहराव नहीं करना है, ये क्रेडिटर्स आएगा 21, रिजर्व नहीं आएगा। ये लीजिए क्रेडिटर्स कितने थे, इक्कीस हजार। जनरल रिजर्व बंद और बैंक ओवरड्राफ्ट जो है कितना था, 54,000 यानी कि चौवन हजार रुपए जो है यहाँ पर अपन दर्ज कर देंगे। ये क्या तैयार हो जाएगी आपकी बैलेंस शीट जो है, चिट्ठा जो है वो तैयार हो जाएगा। बैलेंस शीट का क्या कर लेंगे, टोटल लगा देंगे, तो एक बीस और इक्कीस कितना आ जाएगा, 141, और चौवन हजार जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, एक लाख पचानवे हजार रुपए बैलेंस शीट। ये अपने को कार्य करना है। देखिए प्रश्न की जो शुरुआत है, जो हल करने की शुरुआत है, सबसे पहला काम आपको प्रश्न में क्या करना होता है वो यह है कि इनका पुराना लाभ हानि अनुपात कितना है, दो एक एक, क्योंकि स्पष्ट लिखा है पूंजी के अनुपात में पूंजी 80 40 40 यानी दो एक एक। दूसरा काम यह करना है कि नया अनुपात और फायदे का अनुपात क्या है, तो जब तक प्रश्न में सूचना नहीं दे तो जो साझेदार रिटायर हो रहा है उसका हिस्सा छोड़ दो, जो दो अनुपात एक बचेगा वही नया है, वही फायदे का अनुपात। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है अपने को, ये जो रिवैल्यूएशन से संबंधित दो या तीन पॉइंट्स दे रखे होंगे वो आपको करना है किस प्रकार से, संपत्ति में वृद्धि क्रेडिट में कमी आ जाएगा, दायित्व उल्टा चलेगा, कम होने पर या बढ़ने पर या, ये आपका बन जाएगा रिवैल्यूएशन अकाउंट। लाभ और हानि पुराने अनुपात में जाएंगे। सेकेंड स्टेप कैपिटल अकाउंट बनाना है, बिल्कुल डरने घबराने की जरूरत नहीं है, ऐसे नहीं कि इतना बड़ा सारा बन गया कैसे बनाएंगे सर, स्टेप बाय स्टेप चलना है। पहला काम जो है आपको बैलेंस बीडी लिखना है। कहाँ लिखा होगा, जो बैलेंस शीट होगी उसके दायित्व पक्ष में कैपिटल लिखा होगा, इसे बाई बैलेंस बीडी लिख देंगे। दूसरा काम, दायित्व पक्ष में जो रिजर्व होगा वो यहां आ जाएगा और अगर असेट्स में पी एंड एल है तो इस तरफ आ जाएगा। तीसरा काम रिवैल्यूएशन से संबंधित, यहां लिखा है ना अपने ने टू कैपिटल, तो कैपिटल में क्या आ जाएगा, बाई रिवैल्यूएशन। ये तीन चार पॉइंट तो अपने कॉमन है। इसके बाद में आ जाएगा गुडविल रिमेनिंग टू रिटायरिंग, जो कि अपने ने गुडविल के संदर्भ में ऑलरेडी खूब सारी जानकारी ले रखी है, इसका हस्तांतरण कर दिया जाएगा बाई मोहित बाई सोहन, यहां पर टू नीरज। अब जनरली बाकी प्रश्न में क्या होता है, जो साझेदार रिटायर होता है उसको पेमेंट करना होता है टू बैंक या टू लोन अकाउंट, और शेष जो दो साझेदार उनका बैलेंस सीडी। अब यहां पर नया परिवर्तन क्या आया है कि पूंजी का समायोजन, यानी जो नई फर्म की कुल पूंजी है वो दी गई है और वो लाभ हानि अनुपात में होना चाहिए, तो उसे हम as a closing balance calculate करके लिख देंगे।
जिन साझेदारों की पूंजी एक्सेस में है वो निकाल लेंगे टू बैंक, और जिनकी पूंजी में कमी है वो एक्स्ट्रा धनराशि लेकर के आएंगे बाई बैंक, और इसी के साथ प्रश्न का समापन हो जाएगा। बचेगा क्या? केवल और केवल बैलेंस शीट, चिट्ठा, और चिट्ठे में कुछ भी नया नहीं है। जो परिवर्तन है तीन चीजों में अपने परिवर्तन दे रखा था, बिल्डिंग, मशीनरी, डेटर्स। इनमें जितनी भी वृद्धि या कमी हुई थी रिवैल्यूएशन की वो दर्ज कर देंगे। कैपिटल अंतिम शेष आता है, जिस साझेदार को भुगतान कर दिया वो या तो बैंक से कम हो जाएगा और भुगतान नहीं किया उसके ऋण खाते में है तो to retiring partners loan account आ जाएगा। और बचता ही क्या है, जिनमें चेंजेस नहीं है उनको एज it जैसा प्रश्न में दिया गया था वैसा का वैसा जो है अपने यहाँ पर दर्ज कर देंगे। तो साझेदारी में फिलहाल के लिए इतना ही। टॉपिक को नेक्स्ट क्लास में आगे बढ़ाएंगे। Thank you very much.